ASHOKNAGAR जिले में अवैध रूप से रेत उत्खनन की शिकायतें लंबे समय से सामने आती रही हैं। आज खनिज विभाग ने साढ़ौरा क्षेत्र में सिंध नदी से होने वाले रेत के अवैध उत्खनन पर कार्रवाई करते हुए एक ट्रैक्टर ट्रॉली को जब्त किया तो एक नया ही मामला सामने आया है। यहाँ रेत माफिया पूरी दबंगई से इलाके में एक हजार रुपये प्रति ट्रॉली के हिसाब से वसूल रहा है। बड़ी बात यह है कि इसके लिए वह एक फर्जी रसीद भी दे रहा है। इसके अलावा सिंध नदी में उन स्थानों से भी रेत का उत्खनन किया जा रहा है जिन स्थानों पर खदान स्वीकृति नहीं हुई। क्षेत्र की नदियों से रेत माफियाओं द्वारा लगातार अवैध रूप से रेत का उत्खनन कराया जा रहा है। इसके अलावा फर्जी तरीके से एक रॉयल्टी की रसीद भी ठेकेदार द्वारा बनाकर दी जा रही है। उस रसीद से जिले भर में कहीं भी रेत परिवहन की गारंटी दी जा रही है। आज खनिज विभाग की टीम ने साढ़ौरा में फर्जी रॉयल्टी रसीद पर रेत का परिवहन कर रहे एक ट्रैक्टर को जब्त कर साढ़ौरा थाने में रखा है। जैसे ही यह ट्रैक्टर जब्त हुआ तो क्षेत्र के बहुत से ट्रैक्टर मालिक साढ़ौरा पहुंचे और मीडिया के सामने आर के एन एंटरप्राइजेज की रसीद दिखाकर कहा कि क्षेत्र में एक हफ्ते से ठेकेदार के सैकड़ों लोग हथियारों सहित पूरे क्षेत्र में घूमकर रेत के ट्रैक्टरों से एक एक हजार रुपए की वसूली कर रहे हैं। ठेकेदार के लोग तो प्रधानमंत्री आवास सहित छूट प्राप्त हितग्राहियों को भी नहीं बख्श रहे और उनसे जबरन वसूली कर रहे हैं। फर्जी रसीद से शासन को प्रतिदिन लाखों का राजस्व नुकसान हो रहा है। बताया जा रहा है कि साढ़ौरा तहसील के इलाके में एक दिन में करीब सौ से ज्यादा ट्रॉलियों की से रेत निकाली जा रही है, जिस पर अगर माने कि एक हजार रुपये प्रति हिसाब से देखा जाए तो करीब एक लाख रुपए प्रतिदिन वसूले जा रहे हैं। यह अकेले सिंध नदी से जुड़ा मामला है। पूरे जिले में बेतवा एवं अन्य नदियों से भी लगातार रेत निकाली जा रही है। एक अनुमान के मुताबिक संपूर्ण जिले से प्रतिदिन करीब 500 ट्रॉली रेत निकल रही होंगी, जो लगभग 4000 क्यूबिक मीटर के आसपास हो सकती है, जबकि जिले में कुल छह खदानी शासकीय रूप से अधिकृत की गई है, जो स्वीकृत भी है। इनमें से पूरे साल में कुल 10,000 घन मीटर ही रेत निकाली जा सकती है। समझा जा सकता है कि एक बड़ा मामला अवैध रेत उत्खनन को लेकर सामने आ सकता है, अगर इस पर एक बड़ी कार्रवाई प्रशासन के द्वारा की गई तो।
सुखबीर यादव।
आज क्या घटना हुई? आपका ट्रैक्टर थाने में क्यों रख दिया?
वो ठेकेदार है ना, जो ने मुझसे बोला था कि बोले तुम रॉयल्टी काट के दे रहा हूँ मैं, आप कोई से ज़िले में ASHOKNAGAR ज़िले में कहीं भी चला सकते हो।
हम्म।
मैंने उनसे बोला सर हम नहीं चला रहे, हमारा ट्रैक्टर पकड़ा हो जाएगा। बोले मेरी गारंटी है, फुल गारंटी है, ठेकेदार ने बोला। मेरे को जो एक हज़ार रुपये की रसीद दी ठेकेदार ये गारंटी में दी थी कि कोई आपके ट्रैक्टर से बोल जाए कहीं साढ़ौरा थाना या नई सरा थाना मैडम कोई भी वगैरह, बोले मैं आपको गारंटी मेरी है।
क्या कह के दे दी आपको रसीद ये?
किसने पकड़ लिया ट्रैक्टर पर?
ट्रैक्टर मेरे को विभाग वाले थे, खूब है थे,
क्या बोला उनने?
बोले ये तो नकली है ये रसीद तो, तो ठेकेदार ने
अच्छा, रॉयल्टी की बताई थी।
ट्रैक्टर ट्रैक्टर कहाँ पर रख दिया आपका?
और गारंटी नकली है। बोले ट्रैक्टर साढ़ौरा थाना।
ठीक।